राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा इस समय जम्मू कश्मीर में पहुँची हुई है और जम्मू कश्मीर में लगातार उनकी यात्रा को अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। जम्मू कश्मीर वासी उनको काफ़ी प्यार देते नजर आ रही हैं। लेकिन जब बात जम्मू कश्मीर की आई है तो गुलाम नबी आज़ाद को लेकर भी चर्चाएँ शुरू हो गई हैं। जी हाँ, गुलाम नबी आज़ाद को क्या यात्रा में शामिल कर पाते राहुल या नहीं, क्योंकि भारत जोड़ने के लिए राहुल गांधी निकले हैं, लेकिन क्या अपने पुराने नेताओं को वापस जोड़ पाएंगे या नहीं, ये सबसे बड़ा सवाल था। और अब सबके सामने वहां पर बहुत मीडिया मौजूद थी और राहुल गांधी ने सबके सामने कहा कि अगर मेरे से कोई गलती हुई हो तो मैं उनसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। ये बात उन्होंने इंग्लिश में कही, अप्लाइज यहाँ पर वर्ड यूज़ करते हुए जिस तरीके से बात साफ कर दी कि कैसे यहाँ पर राहुल गांधी को अगर उनसे कोई गलती उनके अध्यक्ष पद के संभालने के दौरान हुई हो तो वो गुलाम नबी आज़ाद से माफ़ी मांगते हैं। दरअसल पूरा मामला क्या आपको बता देते हैं। राहुल गांधी से प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कई सारे सवालात पूछे गए, दिग्विजय सिंह से लेकर राजनाथ के मुद्दे तक को लेकर। वो सारी रिपोर्ट आपको हमारे चैनल पर मिल ही जाएगी, तमाम सहयोगियों के द्वारा दे दी गई है। लेकिन दिग्विजय के बयान से किनारा करा, राजनाथ पर हमला बोला तो गुलाम नबी आज़ाद और साथ ही साथ लाल सिंह को लेकर जो बातें सामने आई उस पर साफ बातें रखी कि कुछ विपक्षी पार्टी के नेता थे जो राहुल की यात्रा के दौरान जम्मू कश्मीर के एक मंच पर मौजूद थे, लेकिन राहुल ने उनको ज़्यादा तवज्जो नहीं दी। तो इसी बयान पर राहुल ने साफ कहा कि जितने भी गुलाम नबी, खासकर हम गुलाम नबी आज़ाद पर फोकस करेंगे कि गुलाम नबी आज़ाद की जो पार्टी बनी थी, गठित हुई थी, उसमें कांग्रेस के नेता जो छोड़कर उनकी पार्टी में शामिल हुए थे, उसमें से 90% से ज़्यादा नेता तो वापस आ चुके हैं। तो उन्होंने कहा कि वो सारे नेता तो हमारे साथ मंच पर मौजूद थे, हमने किसी तवज्जो नहीं दी, और अगर कोई छूट गया तो वो शायद सिर्फ गुलाम नबी आज़ाद ही हैं, क्योंकि गुलाम नबी आज़ाद अब अकेले पड़ चुके हैं। इस तरीके से राहुल गांधी ने चुटकी लेते हुए बयान दिया और इंग्लिश में भी उन्होंने साफ ही साफ यहाँ पर यह बात साफ कर दी कि वो गुलाम नबी आज़ाद और लाल सिंह से माफ़ी मांगना चाहते हैं, यानी अपनी उन विपक्षी नेताओं से माफ़ी मांगना चाहते हैं जिनसे राहुल गांधी कभी कहीं ना कहीं राहुल गांधी किसी काम से वो नाराज़ हुए हों। राहुल गांधी जब अध्यक्ष थे तो राहुल गांधी ने कई सारे फैसले लिए थे और उन्हीं, उन्हीं फैसलों को ठुकराते नजर आए थे गुलाम नबी आज़ाद जब पार्टी उन्होंने इस्तीफा दिया था। तो चलिए आपको राहुल गांधी का बयान सुनाते हैं, उसके बाद इस मामले पर आते हैं। देखिए ये राहुल का बयान।
राहुल जी, ये जो आपकी भारत जोड़ो यात्रा, आपने कहा कि भारत को जोड़ने के लिए है, अगर ये आपके भारत को जोड़ने के लिए आपकी यात्रा है और आपकी छवि के परिवर्तन के लिए नहीं है, तो जिस समय आप लखनपुर में आए वहां पर डोगरा स्वाभिमान संगठन के चौधरी लाल सिंह भी आए थे और अन्य कई और जम्मू में क्षेत्रीय दल हैं जिन क्षेत्रीय दलों ने, जो क्षेत्रीय दल आपकी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हो सकते थे, लेकिन एक तो उनका अनादर किया गया, उन्हें आपने स्टेज पर नहीं बुलाया, और उसके बाद बाकी जो यहाँ के दल हैं उनमें से किसी को आपने आमंत्रित भी नहीं किया, उसमें गुलाम नबी आजाद की डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी भी है। तो जानना चाहूंगा कि अगर आपकी छवि के परिवर्तन के लिए यात्रा नहीं।
नहीं, ला, लाल सिंह, लाल सिंह जी ने यात्रा को सपोर्ट किया और उनके सेंटिमेंट को हम अप्रिशिएट करते हैं।
गुलाम नबी जी की जो पार्टी थी वो तो हमारे स्टेज पे बैठे थे लोग। 90% of them are already in the Congress. So अब now I think there's only Ghulam Nabi Azad ji on that side. So I don't know if you want me to adar karo him, I will adar karo him also. No problem. My, my respects uh, to Ghulam Nabi ji.
Daily तस्कीन से।
And, and I, and I apologize for any hurt that we may have caused either Lal Singh ji or Ghulam Nabi Azad ji. Um,
देखा आप सभी ने किस तरीके से राहुल गांधी ने गुलाम नबी आजाद और साथ ही साथ एक और नेता को लेकर अपनी बात साफ रखी कि अगर उनसे कोई गलती हुई हो, भूल चूक हुई हो तो क्षमा करें। बाकी नेता आ ही चुके हैं तो कहीं ना कहीं सियासी संदेश दे दिया है कि आप भी वापस आ जाइए। ये एक तरीके से उनके बयान का संदेश हो सकता है। लेकिन जिस तरीके से राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, गुलाम नबी आज़ाद पिछले साल ही पार्टी छोड़कर गए थे और पार्टी का नया गठन किया यहाँ पर और सबको लग रहा था गुलाम नबी आज़ाद कुछ बड़ा खेला करेंगे, लेकिन खेला तो राहुल गांधी ने कर दिया अपनी भारत जोड़ो यात्रा के जरिए। अपनी छवि भी सुधार ली, उन नेताओं को करारा यहाँ पर कह सकते हैं जवाब भी दिया अपनी यात्रा से कि मैं अभी इस कैपेबल हूँ कि आने वाले वक्त में और तगड़े तरीके से चुनाव लड़ सकता हूँ, लेकिन गुलाम नबी आज़ाद जैसे नेताओं से माफ़ी मांग ली। तो राहुल गांधी का ये बदला अवतार, मतलब गलती हो या ना हुई हो, लेकिन राहुल ने फिर भी माफ़ी मांग ली कि अगर भूल चूक हुई हो तो क्षमा कर दीजिएगा। तो इस तरीके से राहुल गांधी ने जो सियासी दूरियां हैं उनको मिटाने की कोशिश करी है। लेकिन क्या आपको लगता है कि गुलाम नबी आज़ाद को अपनी पार्टी का अंत करके कांग्रेस पार्टी में वापस आ जाना चाहिए? तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में जोड़ दीजिएगा और राहुल के इस बदले अवतार को लेकर भी अपनी राय जोड़ दीजिएगा, क्या अब वो पीएम पद की दावेदारी जीत पाएंगे या नहीं, ये भी जोड़ अपनी राय कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।